आप लोगों को पता है कि iPhone 15 के अंदर यूएसबी टाइप सी पोर्ट है, लेकिन अब iPhone के अंदर और ज़्यादा बड़े चेंजेस आ रहे हैं जो शायद हमें कहीं ना कहीं यहाँ पर अफेक्ट कर सकते हैं। यानी अगर आप Apple की यूजर है, फ्यूचर में Apple के फोन यूज करते हो तो कुछ चीज आपके लिए अच्छी होंगी और कुछ ऐसे बड़े चेंजेस जो आज के समय में जो हम iPhone को देखते हैं ना, उसको यहाँ पे पूरी तरीके से बदल दे। देखो, सबसे पहले बात करते हैं यूएसबी टाइप सी की। देखो, यूएसबी टाइप सी एक ऐसा लॉ यहाँ पर निकल कर आया था जहां पे जैसे यूरोपियन यूनियन ने फोर्स किया था और जिसके चलते ये हुआ था कि Apple वाले एक पर्टिकुलर रीजन के लिए स्पेशल iPhone नहीं बना सकते थे, क्योंकि वहां पे हार्डवेयर चेंजेस करने होते, पूरी मशीनरी लगानी होती है, जिस कारण से स्पेसिफिक टाइप सी वाला iPhone यूरोप के लिए बनाते तो उनके लिए काफी दिक्कत की बात होती है। इसलिए iPhone 15 सब उन्होंने हर अपने iPhone के अंदर यूएसबी टाइप सी कर दिया और फ्यूचर में जितने भी फोन आएंगे उसमें भी यूएसबी टाइप सी पोर्ट आएगा। लेकिन ये सिर्फ एक पहला स्टेप था। इसके बाद यूरोपियन यूनियन ने डिजिटल मार्केट एक्ट लेकर आई थी, जिसके चलते ये कहा गया था कि अब iPhone के अंदर जो iOS होता है उसको भी बिल्कुल android की जैसे यहाँ पे काम करना पड़ेगा। जैसे की बात करें जो थर्ड पार्टी एप्स होती है उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो ब्राउजर का चॉइस होता है वो Safari होता है तो उसकी भी आपका ऑप्शंस यहाँ पर देने पड़ेंगे। यहाँ तक कि अभी आप जो एप्स डाउनलोड करते हैं वो यहाँ पे Apple के App Store से डाउनलोड करते हैं तो उसकी जगह जो थर्ड पार्टी App Store है उसके लिए मौका देना पड़ेगा। यानी कि ऐसे काफी सारे चेंजेस थे। और अभी हाल ही में जो iOS 17 का जो नया बीटा आया उसके अंदर चीजों को इंटीग्रेट कर दिया गया है और मार्च 2024 के बाद ये सारी चीजें इंटीग्रेट हो जाएंगी App Store के अंदर और iPhone के अंदर। हालांकि एक बात बता सकता हूं, ये ये जो जितनी भी चीजों का जो इंटीग्रेशन यहाँ पर होने वाला है ना, ये होने वाला है सिर्फ और सिर्फ यूरोप के जो अंदर जो फोन्स होते हैं वहां पे, यानी कि यूरोपियन यूनियन में जो कंट्रीज होती है वहां पर जो iPhone यहाँ पे यूज किया जाता है सिर्फ वहीं पे सिर्फ चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। बाकी दुनिया के अंदर जो नॉर्मली जिस तरीके से चलता है वैसे चलता रहेगा। लेकिन आपको एक बात बता सकता हूँ, अगर इस टाइप के चेंजेस अगर एक पर्टिकुलर रीजन के लिए कर रही है तो Apple के लिए कोई ज्यादा टाइम लगेगा नहीं इन सारे चेंजेस को ग्लोबली रोल आउट करने में। और देख के ऐसा लगता है कि एग्जैक्टली में जो हम जो Apple कंपनी है, जो iPhone का जो फ्यूचर होता है ना, वो यहाँ पे देख रहे हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं आखिर यहाँ पे क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं। देखो, चेंजेस के बारे में अगर बात करें, Apple वाले सबसे पहले तो iOS के अंदर वो चेंजेस करेंगे जिसके अंदर आप किसी ऑल्टरनेटिव ऐप मार्केट प्लेस से अपनी ऐप्स को यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। अब इसके लिए वो नई एपीआई बनाएंगे, डेवलपर के लिए नई नई चीजें क्रिएट करेंगे, जिससे कोई भी इंसान जो रहेगा वो iOS के लिए अपना सेपरेट ऑल्टरनेटिव ऐप मार्केट यहाँ पे क्रिएट कर पाएगा। और इस तरीके से रखा जाएगा कि वहां पर जो ऐप्स वहां पे होस्ट की जाए वो पूरी की पूरी तरीके से बिल्कुल सेफ हो और सिक्योर हो। इसके लिए Apple ने यह भी किया कि नोटराइजेशन फॉर iOS ऐप, यानी कि कोई भी iOS ऐप उसका डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कोई सा भी हो, अगर वो किसी भी स्टोर पे अगर जा रही है तो उसको सबसे पहले Apple के पास आना पड़ेगा, वो उसको चेक करेंगे, देखेंगे कि ये ऐप सही है कि नहीं है, उसके बाद डेवलपर की मर्ज़ी कि उसे App Store पर रखना है कि कहीं और रखना है। इवन जो ऐप मार्केट प्लेस जो दूसरी ऐप स्टोर्स होंगे, उसे भी वहाँ पे चेक करेंगे, उसकी भी मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगी ताकि जो ऐप्स वहाँ से डाउनलोड हो रही है, वो यूज़र के लिए सेफ़ है या नहीं। और यूज़र और डेवलपर्स उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। इसके साथ ही iOS में आगे चल के एक एडिशनल मालवेयर प्रोटेक्शन भी आएगा, जिसके अंदर कोई भी ऐप अगर आप यहाँ पे डाउनलोड करेगा यूज़र डिवाइस तो अगर उसके अंदर कोई मालवेयर है, कोई प्रॉब्लम है तो ये कुछ बड़े चेंजेस यहाँ पे स्टोर के अंदर यहाँ पर करे गए अब यहाँ पे मतलब ये कि आने वाले समय में अगर इंडिया में भी अगर इस टाइप की चीज़ें आती है तो डेफिनेटली लोगों को एक चॉइस मिलेगी App Store के अलावा कहीं दूसरे स्टोर से ऐप्स डाउनलोड करने के लिए भी। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे जो Safari होता है, उसके अंदर भी चेंजेस हैं, यानी कि अभी जो वेब ब्राउज़र देखने को मिलता है, वो जितने भी आपको देखने को मिलते हैं कहीं ना कहीं Safari पे बेस्ड है। यानी अगर आप क्रोम ब्राउज़र भी चलाएँगे, वो भी काफ़ी हद तक जो Safari रहता है, वैसे ही चलता है, क्योंकि इंटरनल सारी चीज़ें सेम है। लेकिन अब इन्होंने मौका दिया है कि कंपनी या दूसरे ब्राउजर्स को यहाँ पे मौका दे सकती है। इसके साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया है कि यूज़र यहाँ पे अपने डिवाइस को चलाएगा तो उसको ऑप्शन आएगा कि वो डिफ़ॉल्ट वेब ब्राउज़र अपने हिसाब से सेट कर सके। लेकिन इसके साथ ही जो डेवलपर्स होते हैं ना, उनके लिए कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें उनके लिए यहाँ पे नए पेमेंट के ऑप्शन आएँगे। यानी कि अभी अगर आपको कोई इन ऐप परचेज करनी पड़ती है, जो आपका Apple आईडी के अंदर जो पेमेंट रहती है, उसके थ्रू जो पेमेंट्स होती है वो सारी जाती थी। अब किसी को अगर अपने एक अलग से गेटवे वगैरह लगाना है पेमेंट का तो वो पॉसिबल होगा। और यहाँ पे जो डेवलपर्स है उनके लिए कहा गया कि यहाँ पे जो कमीशन होगा वो रिड्यूस होगा। जहाँ पे जो नॉर्मल कमीशन जो रखा जाएगा ज़्यादातर डेवलपर्स के लिए वो लगभग टेन परसेंट रखा जाएगा अगर वो App Store से कोई भी ऐप यहाँ पे डाउनलोड करते हैं। और कोई भी जो यहाँ पे ट्रांजैक्शन फ़ीस रहती थी, यानी अगर आप किसी ऐप का सब्सक्रिप्शन यहाँ पे लेते थे तो पहले क्या करता था Apple के लगभग थर्टी परसेंट तक जो पैसा था वो अपने पास रखता था। वो कम करके 17 परसेंट कर दिया है। और यहाँ पे Apple ने कोर टेक्नोलॉजी फ़ीस को भी इंट्रोड्यूस किया है, जो कि होगी 0.5 यूरोस की। यानी कि App Store या बाहर के किसी स्टोर से कोई भी अगर ऐप यहाँ पे डाउनलोड करेगा, अपडेट वगैरह करेगा तो 0.5 यूरोस यहाँ पे Apple को पे करने पड़ेंगे, जब तक उसकी जो मिलियन डाउनलोड का थ्रेशोल्ड है वो यहाँ पे कंप्लीट ना हो जाए। और ये चीज़ हर साल देनी होगी। बेसिकली कुल मिला के बाद यहाँ पर ये कि Apple ने जानते हो यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पे एक छोटा सा शॉर्टकट यहाँ पर निकाल दिया। उसने ये देखा कि यहाँ पे क्या क्या रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं और उनको एक तरह से बाईपास किया जाए। जैसे कि यूरोपियन यूनियन ने बोला था कि यहाँ पे साइड लोडिंग अवेलेबल होनी चाहिए ऐप्स की, तो उसने क्या किया कि हम साइड लोडिंग नहीं करेंगे, लेकिन हम हर ऐप को ट्रैक करेंगे और जितने भी थर्ड पार्टी स्टोर्स होंगे उसे भी इस तरीके से रखेंगे कि उन्हें वहाँ से परमिशन लेनी पड़े। इसके साथ ही उन्हें पता था कि डेवलपर के लिए फ़ीस अगर यहाँ पर कम कर रहे हैं तो एक नई कोर टेक्नोलॉजी फ़ीस ये लोग यहाँ पर लेकर आ गए। Apple का जो क्लोज्ड इकोसिस्टम है वो भी यहाँ पर बना रहे हैं, लेकिन जो Digital Market Act के अंदर जो चेंजेस थे उसे भी यहाँ पे कंप्लाई कर ले और आने वाले समय में कोई और चेंजेस आएँगे तो Apple उसके हिसाब से भी अपने आप को अडॉप्ट कर लेगा। लेकिन मोटा मोटा देखा जाए तो ये कुछ चेंजेस है जो आने वाले समय में iPhone के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। अब बात की जाए तो ये चीजें अभी यूरोपियन यूनियन में और मार्च 2024 के बाद से ही यहाँ पे लागू होंगी, लेकिन उसी एरिया के अंदर।
लेकिन ये देख के पता लगता है कि इस टाइप की चीज़ अगर वहाँ पे पॉपुलर होती तो दूसरी कंट्रीज़ भी इसे अडॉप्ट कर सकती है और इसको Apple वाले ग्लोबली भी रोल आउट कर सकते हैं, कंप्लाई कर सकते हैं। लेकिन Apple के लिए जो सॉफ्टवेयर चेंजेस करना रहता है वो कंपेरेटिवली ज़्यादा आसान रहता है। बैक एंड से सारी चीज़ें करनी है, कोई मैन्युफैक्चरिंग सेटअप नहीं करनी, कोई हार्डवेयर नहीं लगाना, कोई फैक्ट्री नहीं लगानी, उनके लिए सारी चीज़ें काफ़ी करना आसान है। तो ग्लोबली भी अगर वो करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन एक तरह से जो फ्यूचर होगा Apple का उसकी एक झलक दे दी है। लेकिन वही बात करें इंडिया का क्या, क्योंकि इंडिया के स्पेस में भी कुछ ऐसी बातें चलती रहती है। चलो अब बात करते हैं इंडिया की, कि इंडिया में भी ऐसा कहा गया है कि यहाँ पे Apple के iPhone के अंदर भी यूएसबी टाइप सी पोर्ट होना चाहिए। और आपने ऐसी भी न्यूज़ सुनी होगी कि जितने भी iPhone इंडिया में बिके इंक्लूडिंग पुराने, उनके अंदर भी यूएसबी टाइप सी होना चाहिए, जिसके लिए कहा गया था कि मिड 2025 की डेट यहाँ पे सिलेक्ट की गई थी। यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पोर्ट आपको सभी आईफोन्स के अंदर देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात यहाँ पर पता चलती कि Apple वाले भी ये नहीं चाहते कि पुराने आईफोन्स के अंदर उन्होंने मेजर चेंजेस यहाँ पे करने लगे। iPhone 15 लाइन पे वहाँ तो यूएसबी टाइप सी पोर्ट लाया, लेकिन इंडिया में जो पुराने आईफोन्स होते हैं जैसे iPhone 12, iPhone 13 या iPhone 14 की बात करें, उनकी सेल यहाँ पर होती है और Apple को पता है कि इस साल भी बिकेंगे और अगले साल भी बिकते रहेंगे। तो 2025 के मिड तक यानी कि जून 2025 की जो डेट डिसाइड की गई है वहाँ तक Apple के लिए डेडलाइन थी कि सभी iPhone के अंदर यूएसबी होना चाहिए, तो वो उस चीज को यहाँ पे नहीं कर पा रहे। इसलिए एक बात यहाँ पे कही गई है कि यहाँ पे 18 मंथ का एक एक्सटेंशन मांगा गया 2024 के बाद से, जिसे आप समझ सकते हैं कि ये डेट यहाँ पे 2026 तक जाएगी, जहाँ पे Apple के पास एक मौका रहेगा कि अपने सारे आईफोन्स को यहाँ पे एक एक करके टाइप सी करने का। और 2023 के बाद वो जितने भी आईफोन्स निकालेंगे वो सारे सबके सब यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ होंगे। तो Apple के पास एक मौका रहेगा कि पुराने जितने भी मॉडल्स होते हैं उनके स्टॉक्स को यहाँ पे ऑलरेडी क्लियर आउट कर दे, जितना वो बना सकते हैं वो बना दे। और जब तक ये रूल यहाँ पर आ पाएगा तब तक Apple के पास जो पूरा पोर्टफोलियो होगा वो ऑलरेडी यूएसबी टाइप सी iPhone का होगा। यानी कि हम उस जमाने की बात करें जब ऑलरेडी iPhone 16, iPhone 17 ये सब लॉन्च हो चुके होंगे और उसके बाद iPhone 15 का रेट गिर चुका होगा और वो ऑलरेडी पुराने जो iPhone 14, iPhone 13 उनको यहाँ पे रिप्लेस कर चुका होगा। तो उसके बाद ऑलरेडी सभी के सभी आईफोन्स के अंदर आपको यूएसबी टाइप सी पोर्ट देखने को मिलेगा। तो सिंपल सी बात कहने का मतलब ये कि Apple के अंदर चेंजेस आ रहे हैं और इंडिया में भी ये सारे चेंजेस होंगे। Apple वालों ने यूरोप के जो चेंजेस थे उन्हें जल्दी सिर्फ इसलिए एक्सेप्ट किया क्योंकि यूरोपियन यूनियन एक बहुत बड़ा मार्केट है और इतने बड़े मार्केट को वो लूज नहीं करना चाहते थे। इंडिया उसके लिए इमर्जिंग मार्केट है और उसको भी वो लूज नहीं करना चाहते। और आगे चल के Apple वाले अपने पुराने आईफोन्स को धीरे धीरे डिसकंटिन्यू करें और 2026 तक आते आते आप ये समझ सकते हैं कि मार्केट से जितने भी लाइटनिंग वाले iPhone होंगे Apple सबको क्लियर आउट कर चुकी होगी और उसकी जगह यूएसबी टाइप सी वाले मिल चुके होंगे। लेकिन जिस तरीके से Apple यहाँ पे काम कर रही है वो देख के लगता है कि ओवरऑल जो सॉफ्टवेयर में जो मेजर चेंजेस आ रहे हैं ना, वो कभी ना कभी आपको इंडिया के और ग्लोबल आईफोन्स के अंदर भी आपको देखने को मिलेंगे। देखते हैं iOS 18 के अंदर क्या आता है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि iOS 18 अभी तक का सबसे बड़ा iOS का रिलीज होगा। देखते हैं क्या चीजें रहती है आने वाले फ्यूचर के अंदर। बाकी अपना जो ओपिनियन है आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.